पूरे देश में dusshera का पर्व धूमधाम से मनाया गया। इसी कड़ी में बिहार के वैशाली जिला के गोरौल प्रखंड अंतर्गत लक्ष्मी चौक स्थित नवयुवक दुर्गा पूजा समिति द्वारा रावण दहन का भव्य आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में राम का किरदार जदयू प्रदेश राजनैतिक सलाहकार समिति के सदस्य पंकज पटेल ने निभाया, जबकि लक्ष्मण का किरदार जिला परिषद सदस्य मनोज ठाकुर ने अदा किया। पूजा समिति द्वारा बनाए गए 60 फीट ऊंचे रावण का दहन हजारों लोगों की मौजूदगी में किया गया, जिसमें विभिन्न पंचायतों से दस हजार से ज्यादा लोग शामिल हुए। भीड़ में जय श्री राम के नारे लगातार गूंजते रहे। कार्यक्रम का उद्घाटन पंकज पटेल द्वारा किया गया। अपने संबोधन में उन्होंने कहा कि हमें श्री राम के आदर्शों पर चलना चाहिए। धन और बल के थोड़े से प्राप्ति से अहंकार नहीं करना चाहिए, क्योंकि अहंकार ने रावण जैसे बलशाली और ज्ञानी व्यक्ति को भी समाप्त कर दिया। हम तो तुच्छ प्राणी हैं, हमें प्रेम और भाईचारे से समाज में रहना चाहिए। धर्म के मार्ग पर चलते हुए नारी शक्ति का सम्मान करना चाहिए, तभी इस आयोजन का उद्देश्य पूर्ण होगा और एक सुंदर, सुदृढ़ और समतामूलक समाज का निर्माण संभव है। इस कार्यक्रम में नवयुवक द्वारा पूजा समिति के अध्यक्ष राम उद्देश सिंह, मुखिया पति कौशल किशोर सिंह, शिवचंद्र प्रसाद सिंह, तारकेश्वर प्रसाद सिंह, गणेश कुमार सिंह, महेंद्र पासवान, नागेंद्र कुमार, अनिल कुमार, पंचायत समिति सदस्य राजेश पासवान, संतोष कुमार, रविशंकर प्रसाद सिंह, संजय सिंह, नरेश कुमार और राकेश रंजन सहित कई गणमान्य लोग उपस्थित रहे। तो इससे आप समझ सकते हैं किस तरीके से बिहार के वैशाली के गोरौल प्रखंड अंतर्गत लक्ष्मी चौक स्थित नौ दुर्गा पूजा समिति द्वारा रावण दहन का भव्य कार्यक्रम आयोजित किया गया। आपको बता दें कि जिस तरीके से पिछले इस navratri के दिनों में पूरी रामलीला का मंचन हुआ और इस दौरान हर दिन यहां पर रामलीला देखने वाले श्रद्धालु पहुंचे और भारी मात्रा में लोगों में उत्साह dusshera के दिन दिखा और इस दिन लोगों ने रावण दहन में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। बताया गया कि लगभग दस हजार से ज़्यादा लोग रावण दहन कार्यक्रम में पहुंचे थे। तो इससे आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से ये कार्यक्रम वैशाली जिला में आयोजित किया गया। फिर से आपको जानकारी देते चलें कि कार्यक्रम का उद्घाटन पंकज पटेल द्वारा किया गया। उन्होंने अपने संबोधन में देश को संबोधित किया और राम के आदर्शों पर चलने के लिए उन्होंने देश की जनता से आग्रह किया। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि रावण का घमंड जब नहीं टिक सका तो हम लोग तो तुच्छ प्राणी हैं, हमारा घमंड कहाँ टिक पाएगा। इसीलिए सबको मिलकर रहना चाहिए, नारी शक्ति का सम्मान करना चाहिए। फिलहाल जिस तरीके से ये कार्यक्रम आयोजित किया गया है और ये भव्य और दिव्य तस्वीरें जो आई हैं, जो इस वक्त आप देख रहे हैं, इस पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बने रहिएगा NMF news पर।